हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे झारखंड राज्य से संबंधित जितने भी जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं इनके बारे में। इनमें से हमेशा सभी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं और पूछे जाएंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, झारखंड की स्थापना कब हुआ था? ए 10 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे, बी 15 नवंबर 2000, सी 10 दिसंबर 2001, डी 12 जनवरी 2002। तो इसका सही जवाब होगा बी 15 नवंबर 2000 को झारखंड की स्थापना हुआ था और बिहार राज्य से अलग होकर झारखंड राज्य को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड की राजधानी कहाँ है? A Patna, B Ranchi, C Deoghar, D Jamshedpur. इसका राइट आंसर हो जाएगा बी रांची। झारखंड की राजधानी कहाँ है? तो रांची है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? ए पचहत्तर हज़ार पाँच सौ किलोमीटर, बी छिहत्तर हज़ार किलोमीटर, सी उन्यासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर, डी अस्सी हज़ार किलोमीटर। तो इसका सही जवाब होगा सी उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर झारखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड की जनसंख्या कितना है? ए तीन करोड़ उनतीस लाख, बी चार करोड़ दस लाख, सी पाँच करोड़ बीस लाख, डी छः करोड़ पंद्रह लाख। तो इसका सही जवाब होगा ए तीन करोड़ उनतीस लाख झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या है 2011 के जनगणना के अनुसार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में कुल कितने जिला है? ए पंद्रह, बी बीस, सी चौबीस, डी तीस। तो इसका सही जवाब होगा सी चौबीस। झारखंड में कुल चौबीस जिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड का उच्च न्यायालय कहाँ है? A Palamu, B Bokaro, C Ranchi, D Deoghar. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी रांची। झारखंड का उच्च न्यायालय रांची में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के राजकीय पशु कौन है? ए बाघ, बी हाथी, सी गाय, डी बैल। इसका सही जवाब होगा बी हाथी। हाथी झारखंड के राजकीय पशु है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के राजकीय पक्षी कौन है? ए तोता, बी कोयल, सी कबूतर, डी कौवा। तो इसका सही जवाब होगा बी कोयल। झारखंड के राज, राजकीय पक्षी है कोयल। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, झारखंड का राजकीय फूल कौन है? ए पलास, बी चमेली, सी गुलाब, डी कमल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए पलास। पलास झारखंड का राजकीय फूल है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय पेड़ कौन है? ए आम का पेड़, बी नारियल का पेड़, सी साल का पेड़, डी पीपल का पेड़। तो इसका हो जाएगा सी साल का पेड़। झारखंड का राजकीय पेड़ है साल का पेड़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय भाषा क्या है? A Magahi, B Bhojpuri, C Hindi, D Urdu. तो इसका सही जवाब होगा सी हिंदी। झारखंड का राजकीय भाषा क्या है? तो हिंदी। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? यानी झारखंड राज्य का क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? ए पांचवा, बी सातवां, सी दसवां, डी पंद्रहवा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी पंद्रहवा। झारखंड की क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत में पंद्रहवा स्थान है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, झारखंड में कितने अनुमंडल हैं? ए तीस, बी पैंतीस, सी तैंतालीस, डी पैंतालीस। तो इसका सही जवाब होगा सी तैंतालीस। झारखंड में अनुमंडल की संख्या है तैंतालीस। चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड में कितने प्रखंड है? ए दो सौ, बी दो सौ चालीस, सी दो सौ साठ, डी दो सौ नब्बे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी दो सौ साठ। झारखंड में प्रखंड की संख्या है दो सौ साठ। ठीक है, चलिए झारखंड में कितने पंचायत है? ए चार हज़ार पच्चीस, बी दो हज़ार साठ, सी तीन हज़ार पैंतीस, डी चौवालीस सौ तेईस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी चौवालीस सौ तेईस। झारखंड में कुल पंचायत है चौवालीस सौ तेईस। चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड में कुल विधानसभा सीट कितना है? ए साठ सीट, बी सत्तर सीट, सी बिरासी सीट, डी पचहत्तर सीट। तो इसका हो जाएगा सी बिरासी सीट। झारखंड में विधानसभा की कुल सीट है बिरासी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में लोकसभा की सीट कितना है? ए सात सीट, बी दस सीट, सी चौदह सीट, डी बीस सीट। तो इसका सही जवाब होगा सी चौदह सीट। झारखंड में लोकसभा की चौदह सीट है। चलिए अगला है, झारखंड में राज्यसभा की सीट कितना है? ए छः सीट, बी आठ सीट, सी दस सीट, डी पंद्रह सीट। तो इसका हो जाएगा ए छः सीट। झारखंड में राज्यसभा की सीट छः है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड की कुल साक्षरता दर कितना है? ए छियासठ दशमलव इकतालीस परसेंट, बी अड़सठ परसेंट, सी सत्तर परसेंट, डी पचहत्तर परसेंट। तो झारखंड की कुल साक्षरता दर है छियासठ दशमलव इकतालीस परसेंट।
झारखंड की कुल साक्षरता दर छियासठ दशमलव इकतालीस परसेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का लिंग अनुपात कितना है? तो इसका हो जाएगा प्रति एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ सैंतालीस महिलाएं हैं। चलिए अगला है, झारखंड के लोक नृत्य कौन है? तो इसका हो जाएगा झुमैर, डोमकच, पाइका, झुमता, छऊ झारखंड के लोक नृत्य है। चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? A Shibu Soren, B Babulal Marandi, C Hemant Soren, D Raghubar Das. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी हेमंत सोरेन। झारखंड के अभी वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है और ऑप्शन में आपको जितने भी चार नाम दिख रहे हैं ये चारों झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के राज्यपाल कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा सीपी राधाकृष्णन झारखंड के वर्तमान राज्यपाल है। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि।